Drush का यूज़ कितना बैनिफिशल है डूपर डिवल्पेंट में और इसको यूज़ करते हैं कितना टाइम सेव कर सकते हैं इस पर बात करते हैं Drush basically एक यूटिलिकली है कमांड लाइन के तुरू हम इसको यूज़ करते हैं For example, हमने database एक connectivity करनी है किसी किसम की भी उसकेस में हम Drush को यूज़ करते हैं Like for example, आपने module इंस्टॉल करना है, कोई theme इंस्टॉल करना है या किसी किसम की कोई configuration अपडेट करनी है, script run करना है तो इन सारी situations में हम Drush के थ्रूँ यह सारे काम कर सकते हैं अब इसकी एक और example इस तरह से लेते हैं कि अगर आपकी site break हो रही है, somehow आप admin band में login नहीं कर पा रहे और आप database में भी आपके पास access नहीं है, वो काम आप database से directly नहीं करना चाहते तो वो वाला काम जो है आप Drush को यूज़ करते हुए कर सकते हैं किसी किसम की module को uninstall करना है, logs देखने है, cache क्लेर करनी है तो इस तरह की activities को हम प्रश के प्रू एजिली manage कर सकते हैं